Hello student, welcome to FriendsPreparation YouTube channel. इस चैनल पर मैं लेके आता हूँ आपके लिए रोज़ाना एजुकेशनल वीडियो। आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे आपकी प्रॉब्लम्स को। तो जो भी आपकी मैथ्स की प्रॉब्लम है, डाउट है, उसे लाइव चैट चैट में कमेंट करिए, उसके बाद मैं उसे क्वेश्चन सॉल्व करूँगा। ठीक है, तो आई आई होप आपके जो फाइनल एग्जाम है उसकी प्रिपरेशन आप लोग बहुत अच्छे से कर रहे होगे। ठीक है, तो चलो बच्चों क्वेश्चन टाइप करो और जो भी डाउट है उसे पूछो। आ, मेरी आवाज़ क्लियर आ रही होगी, ठीक है, ऑडिबल है वॉइस। ठीक है, तो जल्दी से क्वेश्चन टाइप करो और पूछो अपने डाउट्स। जो भी डाउट है, क्वेश्चन है, पूछो उसे। हाँ, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। चलो अब क्वेश्चन पूछो, जो भी डाउट है, क्वेश्चन है, पूछो बच्चों। अच्छा, एक क्वेश्चन आ गया है, the length of the breadth of a rectangular ground is 40 metre and 30 metre respectively, find the diagonal of the ground. ठीक है, एक रेक्टेंगल के बारे में डायमेंशन गिवन है हमारे पास, और हमें अच्छा पहले एक बार डाई इस जो क्वेश्चन है इसमें सबसे पहले समझना होगा कि डायग्राम क्या बन रहा है। जब तक डायग्राम क्लियर नहीं होगा तब तक इस क्वेश्चन को सॉल्व करना ना कर पाना थोड़ा सा मुश्किल होगा। ठीक है, तो बच्चों मैं ऐसा करता हूँ, सबसे पहले आप लोगों को क्वेश्चन समझाता हूँ, क्वेश्चन में है क्या। तो देखो स्क्रीन पर देखो, ये मैं क्वेश्चन लिख रहा हूँ। इस क्वेश्चन में आपको एक डायग्राम दे रखा है रेक्टेंगल का। तो मैं एक रफली एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर देता हूँ, एक रफ डायग्राम है ये। ठीक है, रेक्टेंगल ये मैंने ऐसे ड्रॉ कर दिया। और इस रेक्टेंगल में जैसा कि आपको बताया गया है कि लेंथ गिवन है, तो लेंथ यहाँ पे ये नीचे है और इसकी वैल्यू हमारे पास यहाँ LIVE CHAT में जो क्वेश्चन पूछा गया है वहाँ से मैं आपको बता रहा हूँ कि इसकी वैल्यू है हमारे पास 40 मीटर। ठीक है, तो मैं यहाँ 40 मीटर लिख लेता हूँ। और ये इसकी बी की वैल्यू है और बी की वैल्यू आपको दे रखा है 30 मीटर दे रखा है। ठीक है, ये दो दो वैल्यू आपके पास गिवन है। और आपसे पूछा जा रहा है कि डायगोनल की वैल्यू फाइंड है, डायगोनल यानी कि ये वाला पोर्शन। ठीक है, अगर मैं इस रेक्टेंगल का नाम रख लेता हूँ, सपोज ये नाम रख लेता हूँ ए बी सी और ये डी, ये मैंने रेक्टेंगल का नाम रख लिया, ठीक है। तो आपके पास यहाँ पर क्या है, बी सी की वैल्यू गिवन है, बी सी की वैल्यू आप कह सकते हो थर्टी है, और ए बी की वैल्यू अगर मैं बात करूँ, ए बी की वैल्यू हमारे पास है फोर्टी, ठीक है। और फाइंड आउट जो हमें करना है वो ए सी करना है कि ए सी, एक मिनट, हाँ, ए सी की वैल्यू क्या होगी ये हमें फाइंड आउट करना है, ये हमारे लिए क्वेश्चन है। तो देखो इसके लिए सबसे आसान तरीका ये है, एक होता है एक एक थ्योरम होता है जो आप लोग क्लास एट नाइन टेंथ ऐसे इसमें पढ़ते हैं, ठीक है। एक थ्योरम होता है, उस थ्योरम को हम लोग यूज़ करेंगे और उसके अकॉर्डिंग सॉल्व करेंगे। अब वो थ्योरम क्या है पहले ये समझ लो। उस थ्योरम में ये होता है जो भी हमारे पास ये जो डायगोनल है यानी कि जो हाइपोटेन्यूज होता है इसको, ठीक है, और ये वाला जो पोर्शन होता है इसे हम लोग बोलते हैं परपेंडिकुलर, और ये ये जो पोर्शन नीचे वाला है इसको बेस कहते हैं। इस थ्योरम के अकॉर्डिंग ये होता है कि हमारे पास जो भी परपेंडिकुलर होता है, परपेंडिकुलर का मतलब या का मतलब यहाँ बीसी है, बेस का मतलब एसी है, और हाइपोटेन्यूज यानी कि जो स्लांट हाइट है इसको हम लोग यहाँ पे जो एसी के, के रूप में रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो एसी का स्क्वायर जो होता है, एसी का स्क्वायर is equal to होता है ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, ठीक है। ये एक फार्मूला होता है बच्चों, इस फार्मूले की हेल्प से हम इसे सॉल्व कर पाएंगे। और जब मुझे एसी की वैल्यू फाइंड आउट करनी हो तो मैं क्या करूंगा, अंडर रूट लगा दूंगा इसमें। तो यहाँ पे भी अंडर रूट लगाऊंगा, देखो ये यहाँ पे इसमें अंडर रूट लगाऊंगा और इस पूरे में भी इसका अंडर रूट लगाऊंगा, यानी कि A B A B square और उसके बाद जो बी सी स्क्वायर है इसमें भी अंडर रूट लगाऊंगा। तो ये स्क्वायर और स्क्वायर रूट कैंसिल आउट हो जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद जो ए बी स्क्वायर है और बी सी स्क्वायर, ये हमें सॉल्व करना पड़ेगा। यानी कि अगर मैं कहूँ कि ए सी की वैल्यू अगर है तो ए सी की वैल्यू हमारे पास कैसे आएगी, under root of A B square plus B C square, इन दोनों का स्क्वायर निकालेंगे, ऐड करेंगे, फिर उनका अंडर रूट निकाल देंगे, ठीक है। और इस क्वेश्चन में हमें ए सी ही निकालना है, तो ए सी के लिए मैं अब क्या करूंगा, यहाँ पे जो भी वैल्यू है बच्चों उस वैल्यू को पुट करूंगा। तो यहाँ लिखूंगा A C is equal to पहले ए बी का स्क्वायर, तो ए बी की वैल्यू हमारे पास क्या है, देखो ये रहा, ए बी की अगर मैं बात करूँ, हाँ ये देखो ए बी की वैल्यू मेरे पास क्या है, फोर्टी है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, फोर्टी का स्क्वायर, फोर्टी का स्क्वायर का मतलब ये है कि फोर्टी को फोर्टी से मल्टीप्लाई। अच्छा, उसके बाद बी सी का स्क्वायर, तो बी सी का मतलब यहाँ पे हमारे पास क्या है, थर्टी है, तो थर्टी को थर्टी से मल्टीप्लाई करोगे रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों चीजें, तो अब ये इसके बाद मैं इसे इधर सॉल्व कर रहा हूँ, यानी कि अगर मैं लिखूं A C, A C is equal to हमारे पास क्या आएगा, फोर्टी का स्क्वायर, फोर्टी का स्क्वायर का मतलब ये है कि फोर्टी को फोर्टी से मल्टीप्लाई करो, बताओ क्या आ रहा है, ठीक है। लाइव चैट में भी आप लोग कमेंट करो फटाफट। और उसके बाद थर्टी जो बोला है, इस थर्टी को थर्टी से मल्टीप्लाई करो, आपके पास रिजल्ट आ जाएगा।
ठीक है। उसके बाद A C is equal to होगा, जब आप 40 को 40 से मल्टीप्लाई करूंगा, भाई कमेंट भी करते जाओ, कमेंट जिन बच्चों ने ज्वाइन कर लिया है, क्लास देख रहे हैं, वो बच्चे अपना नाम बताएं भाई कहाँ से देख रहे हो, आपका नाम क्या है, ताकि मुझे पता लग जाए कि कौन कौन बच्चा है क्लास अटेंड कर रहा है। अब देखो 40 को 40 से मल्टीप्लाई करोगे क्या रिजल्ट आ रहा है जरा ये बताऊं, ठीक है। Good morning sir for late, कोई बात नहीं, अब तुम जो भी ज्वाइन करते हो बच्चों तो मुझे पता नहीं लग पाता कौन सा बच्चा ज्वाइन कर रहा है। जो आप लोग कमेंट करते हो ना, लाइव चैट में कमेंट करते हो, तो उस कमेंट से मुझे आइडिया हो जाता है, हाँ इस बच्चे ने ज्वाइन कर लिया, इस प्लेस से है। हाँ अब देखो 40 को 40 से मल्टीप्लाई किया तो एक बच्चे ने रिप्लाई भी कर दिया कि सर 1600 आएगा, ठीक है भाई। तो ये मैंने 1600 यहाँ लिख लिया। अब जो 3 को 3 यानी कि 30 को 30 से करोगे तो ये आपके पास 900 आ गया, यहाँ तक क्लियर होगा। अब यहाँ पे क्या करना है आपको, इन दोनों का, इन दोनों को प्लस कर देना है। तो जब आप प्लस करोगे तो आपके पास क्या आएगा, 2500 आएगा। एंड 2500 की अगर बात करें, ये एक परफेक्ट स्क्वायर है, ठीक है, 2500 is the perfect square. और ये जो परफेक्ट स्क्वायर है किसका है वो भी हम देख लेते हैं कैसे है। तो दो तरीके हैं इसके स्क्वायर रूट निकालने के, either you can use factorization method, ठीक है, आप फैक्टराइजेशन मेथड से चले जा सकते हो, या फिर एक जो कैलकुलेशन करने का तरीका है कि स्क्वायर रूट निकालने का, कि भाई ये 2500 का स्क्वायर रूट कैसे निकालेंगे, तो इस तरीके से भी निकाल सकते हो। दोनों में से कोई सा भी मेथड यूज करो, आंसर आपके पास आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अभी मैं मान लेता हूँ भाई आप लोगों ने आ, पता नहीं स्क्वायर रूट को निकालना आता है नहीं आता, मैं मुझे नहीं मालूम है, तो मैं ऐसा करता हूँ कि फैक्टराइजेशन मेथड से आपको निकाल के दिखाता हूँ कि किस तरह से आप इसे निकाल सकते हो। तो इसमें मैं क्या करूँगा कि जो भी नंबर है, जो भी प्राइम फैक्टर्स है, उससे मैं इसे मल्टीप्लाई करूंगा। सपोज मैं 5 से करता हूँ, 5 से स्टार्ट करता हूँ, तो ये आपके पास 5 5 जा 25 होगा, जो रिमेनिंग जीरो है उसे एज it is लिख लिया। अगेन मैं इसे 5 से करता हूँ तो आपके पास ये 100 आ गया, ठीक है। अच्छा अब मुझे दिख रहा है कि भी ये 10 से हो जाएगा, बहुत ईजिली हो जाएगा, तो 10 10 जाओगे, ठीक है। तो यानी कि अगर मैं ध्यान से देखूं तो बच्चों मेरे पास क्या आ रहा है, 5 का और 10 का पेयर बन रहा है, ठीक है। I can say that, अगर मैं इसे आगे और आगे लेके जाऊं तो मैं इसे कुछ इस तरह बोल सकता हूं कि 2500 को, जो आपके पास ये 2500 था, इसे अगर मैं इसको स्क्वायर रूट लगाता हूं तो ये कुछ इस टाइप से बन जाएगा, स्क्वायर रूट ऑफ जो आपके पास 5 इंटू फाइव आ रहा है और इधर आपके पास 10 इंटू टेन, ये इसके प्राइम फैक्टर्स आ गए, ठीक है, कुछ नंबर्स आ गए। अब यहाँ पे क्या है, ये 5 भी पेयर बन जाएगा और जो 10 है इसका भी पेयर बन जाएगा। 5 का पेयर बनाओगे तो 5 स्क्वायर लिख सकते हो और 10 का पेयर बनाओगे 10 स्क्वायर लिख सकते हो, अंडर the root है। तो 5 के साथ स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, 10 के साथ भी कैंसिल हो जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि आप लोग क्या लिख सकते हो, 5 इंटू टेन लिख सकते हो और ये under root five twenty five hundred है। तो 2500 का जब आपने स्क्वायर रूट निकाला बच्चों, तब आपके पास जो रिजल्ट है क्या आया, 50 आ गया। तो आप ये कह सकते हो कि 50 is the square root of 2500।
2500 की अगर बात करें, इसका जो स्क्वायर रूट क्या है, 50 हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर आ जाएगा इसका, यानी कि एसी की जो वैल्यू है, यानी कि आपने क्या किया, 2500 का स्क्वायर रूट निकाला और वो हमारे पास 50 आ गया, ठीक है। और बस यही इसकी वैल्यू है कि ए की वैल्यू क्या है, 50। 50 क्या होगी, मीटर में वैल्यू है, तो मैं यहाँ क्या कहूँगा, मीटर। और ये इस डायग्राम के अंदर किसका काम कर रही है, डायगोनल का काम कर रही है, ठीक है। तो डायगोनल की जो वैल्यू हमारे पास आ जाएगी वो 50 आ जाएगी, ठीक है। तो I hope question clear हो गया होगा, समझ में आ गया होगा कि क्वेश्चन को किस तरह से सॉल्व करना है, क्या प्रॉब्लम थी क्वेश्चन के अंदर और किस प्रॉपर्टी को यूज करना है। तो देखो ये थ्योरम है, आ, बाद में इसका प्रूफ भी सीखोगे बड़ी क्लास में जाकर के। अभी बेसिकली मैं आपको बस इसका यूज करना सिखा रहा हूँ कि डायगोनल का स्क्वायर is equal to होता है ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। और बेसिकली यही थ्योरम है, इसी के ऊपर से ऊपर आगे जाकर के एक कॉन्सेप्ट है ट्रिग्नोमेट्री। ट्रिग्नोमेट्री पूरा इसी के ऊपर डेवलप की गई है, इस, इस प्रॉपर्टी के ऊपर ही पूरी ट्रिग्नोमेट्री है, ठीक है, जो कि आप बड़ी क्लास में यानी कि टेंथ या नाइन्थ में पढ़ना स्टार्ट करोगे और पूरा बेसिकली इस चीज को यूज करके ही बारीक सा, सारी चीजें बनती चली जाएगी। तो जिसको क्वेश्चन समझ में आ गया बच्चे एक बार कमेंट करके बता दो क्वेश्चन क्लियर हुआ नहीं हुआ, और अगर कोई डाउट है कहीं पे तो अगर दोबारा एक्सप्लेनेशन चाहिए तो वो भी बता सकते हो, ठीक है। कहीं डाउट है, कुछ नहीं क्लियर हुआ है, जल्दी से कमेंट करके बताओ कि क्लियर हुआ नहीं हुआ, कहीं डाउट है, कुछ पूछना है तो वो भी बता सकते हो, ठीक है। जल्दी से बताओ क्लियर हुआ, मुझे पता नहीं लग रहा अभी, जब तक आप कमेंट नहीं करोगे मुझे क्लियर नहीं होगा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद एक छोटा सा क्वेश्चन मेरी तरफ से अभी, जब आपने ये क्वेश्चन सॉल्व कर ही लिया, ठीक है, तो इसकी बेसिस पे मैं एक प्रैक्टिस के लिए आपके लिए क्वेश्चन देता हूँ, ठीक है। सपोज कर लो सिमिलरली इसी टाइप का एक क्वेश्चन है और उस क्वेश्चन में मैं आपसे कह रहा हूँ कि अगेन आपके पास एक रेक्टेंगल ही है, ठीक है, और इस रेक्टेंगल की बात करूँ, अब थोड़ी सी वैल्यू चेंज कर देता हूँ मैं, और वैल्यू मैं ये चेंज कर देता हूँ कि भाई ये आपके पास अगेन जैसे ए बी सी डी था, यहाँ पे मैं रख लेता हूँ पी क्यू आर एस, ये मैंने एक ट्राइंगल मान लिया, और यहाँ पे भी आपके पास ये डायगोनल ही है, ये ऐसा मैं मान लेता हूँ, ठीक है, कुछ इस टाइप से। अब मैं बोल रहा हूँ कि भी अब जो आपके पास वैल्यू है, जैसे ये प्रीवियस क्वेश्चन में यहाँ पे अगर बात करूँ तो यहाँ आपके पास ये 40 और 30 था, ठीक है, मैं थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ, 40 30 की जगह मैं अगर मान लो मैं इसे 400 सेंटीमीटर कर देता हूँ, ठीक है, और इसे 300 सेंटीमीटर कर देता हूँ। अब मुझे पी आर निकाल के बताओ भाई कि पी आर की वैल्यू क्या आएगी, पी आर यानी कि जो इसकी जो डायगोनल है इसकी वैल्यू क्या होगी, ये मुझे कैलकुलेट करके बताना, ठीक है। बहुत ईजी है, जिस तरह से आपने ये वाला क्वेश्चन सॉल्व किया उसी के अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन भी आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, एक क्वेश्चन आया कि make instalment by dividing nine nine hundred by, ये क्वेश्चन पूरा नहीं है, क्वेश्चन पूरा टाइप करो बच्चों, जब जाके क्वेश्चन लूंगा। वैसे कुछ भी कमेंट करने से क्वेश्चन थोड़ी होगा, क्वेश्चन पूरा लिखो उसके बाद ही मैं क्वेश्चन सॉल्व कर पाऊंगा।
ठीक है, चलो बच्चों जल्दी से क्वेश्चन टाइप करो नेक्स्ट, और नेक्स्ट क्वेश्चन लूंगा। और उससे पहले इस क्वेश्चन का सोल्यूशन मुझे बताओ कि इसमें जो डायगोनल है यानी जो पी आर की जो वैल्यू है वो वैल्यू क्या होगी, वो मुझे कैलकुलेट करके बताओ। You have given perpendicular given है, बेस भी आपको गिवन है। परपेंडिकुलर का मतलब यहाँ पे क्या है, इसकी बात कर रहा हूँ इसको, यानी कि क्यू आर को परपेंडिकुलर बोलोगे, और जो बेस है आपके पास ये आपके पास पी क्यू है। बेसिकली होता यह है कि hypotenuse, hypotenuse is equal to होता है, hypotenuse square is equal to होता है परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। ठीक है, तो हाइपोटेनस की जगह यहाँ पे हमारे पास क्या है, पी आर है हमारे पास, यानी पी आर का स्क्वायर। और जो पी यानी कि परपेंडिकुलर की बात करें तो ये आपके पास क्यू आर है, यानी कि क्यू आर का स्क्वायर। और बेस की अगर बात करें, बेस का मतलब है यहाँ पे पी क्यू का स्क्वायर है। और मैंने आपसे पूछा है कि पी आर की वैल्यू निकालो, तो पी आर की वैल्यू निकालने के लिए क्या करोगे, इन दोनों का स्क्वायर करोगे, प्लस करोगे, फिर उसका रूट निकाल दोगे। ठीक है, चलो सॉल्व करो, बताओ भाई क्या इसका आंसर आ रहा है। क्वेश्चन बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया मैंने, बहुत इजी क्वेश्चन है, क्लियर है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पूछो, जो भी डाउट है पूछो बच्चे, और इस क्वेश्चन को सॉल्व भी करो। इस क्वेश्चन को सॉल्व करके मुझे आंसर बताओ पी आर की वैल्यू क्या आ रही है। ठीक है, इसे सॉल्व करके बताओ तो आंसर क्या आ रहा है, और जो नेक्स्ट मैंने पूछा है उसका आंसर भी बताओ। अच्छा, आंसर बता रहे हो फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड आ रहा है। फाइव हंड्रेड क्या है ये तो बताऊं, फाइव हंड्रेड क्या है ये भी बताना है। वैसे तो आंसर करेक्ट है, बट ये फाइव हंड्रेड है क्या चीज, किस यूनिट के अंदर, यूनिट बताना है। यूनिट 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 लिख सकते हो कि फाइव हंड्रेड क्या यहाँ पे सेंटीमीटर है, तो ये और बताना होता है कि सर फाइव हंड्रेड सेंटी किसकी वैल्यू आ गई, तो पी आर की वैल्यू आ गई। आप ऐसे लिख सकते हो आंसर कि भी पी आर, ठीक है, P R is equal to, P R is equal to five hundred centimetre. ठीक है, चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पूछो, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछो। क्वेश्चन है तो पूछो बच्चों, अदरवाइज फिर मैं वाइंड अप ही कर दूंगा। अगर क्वेश्चन किसी को पूछना ही नहीं है तो फिर। और बाकी क्लास फिफ्थ का कोई बच्चा है तो भी आपका जो लास्ट चैप्टर है, फोर्टीन चैप्टर है, उसकी वीडियो आ गई है, आप लोग देख सकते हो। और क्लास सिक्स का बच्चा है तो भी अलजेब्रा स्टार्ट हो गई आप लोगों की, अलजेब्रा की वीडियो मैं डाल चुका हूँ, वो आप लोग देख सकते हो। ठीक है, तो मैथ्स की वीडियो देखो, रिविजन करो, जो भी डाउट है सुबह ये डाउट क्लास में यानी कि प्रॉब्लम सॉल्विंग क्लास में आप ये अपने मैथ्स की प्रॉब्लम पूछ भी सकते हो। ठीक है, फटाफट पूछो क्वेश्चन क्या है, अदरवाइज फिर नहीं तो फिर वाइंड अप करेंगे। अगर क्वेश्चन नहीं है किसी के पास, किसी की डाउट नहीं है, डाउट सारे सॉल्व हैं तो अच्छी बात है ना, फिर तो हम लोग क्लास ओवर कर सकते हैं।
क्वेश्चन पूछो। अच्छा एक और क्वेश्चन है, the area of the area of right angle triangle is 40, right angle triangle का area 40 square centimetre, if the base is equal to the 28 centimetre and उसके बाद आगे बोला जा रहा है फाइंड इट्स हाइट। ऋषभ कर yes sir I have seen 14 chapter for the class. ठीक है, अच्छी बात है, आपने 14 चैप्टर देख लिया है। आज इसका सेकंड पार्ट भी आ जाएगा, ठीक है। आज जो सेकंड पार्ट जो काफी बच्चे कह रहे हैं सर सेकंड पार्ट कब लाओगे, आज आपका सेकंड पार्ट भी आ जाएगा। अच्छा ठीक है, इस बीच में क्वेश्चन आ गया है, चलो चलो मैं क्वेश्चन सॉल्व करता हूँ नेक्स्ट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन मैं एक बार LIVE CHAT में एक बार रीड करके बता देता हूँ और यहाँ पे स्क्रीन पे भी आपके लिख देता हूँ क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन आपके पास ये गिवन है कि area of right angle triangle. तो सबसे पहले आपके पास एरिया के लिए राइट एंगल ट्राइंगल क्या होता है पहले उसका कॉन्सेप्ट समझो। राइट एंगल ट्राइंगल मीन्स होता है a triangle having a 90 degree angle. कोई भी एक ट्राइंगल ले सकते हो जिसमें एक एंगल, थ्री एंगल होते हैं ना ट्राइंगल के अंदर, वन एंगल इज 90 डिग्री, ठीक है। तो ये कुछ इस शेप में बन के आ जाएगा आपके पास। और यहाँ पे ये इसकी वैल्यू सपोज कर लो, इसकी वैल्यू आपके पास क्या 90 डिग्री है। और इस ट्राइंगल का मैं नाम रख लेता हूँ, नाम रख लेता हूँ ए बी सी, ये मैंने नाम रख लिया। और इसमें कह सकता हूँ कि जो बी की वैल्यू है, एंगल बी हमारे पास क्या है 90 डिग्री है। तो अब ये जो ट्राइंगल है वो नाइन क्या हो गया, राइट एंगल ट्राइंगल आपके पास आ गया। अब इसमें कुछ वैल्यू दे रखी है आपके पास, क्या क्या वैल्यू उसे लिख लेते हैं। The right the area of right angle triangle is 40 square centimetre, यानी कि आपको एरिया गिवन है, तो मैं यहां लिख देता हूं area of right angle triangle A B C, ठीक है। ये सिंबल भी यूज कर लेते हैं राइट एंगल ट्राइंगल का। और ये आपके पास क्या है 40 सेंटीमीटर स्क्वायर लिख लेता हूं, ठीक है, एरिया में गिवन है। अच्छा, उसके बाद आपसे बोला जा रहा है if its base is equal to 28 centimetre. अच्छा, बेस का मतलब यहाँ पे है, अगर बेस की बात करूं, बेस का मतलब बच्चों इस बीसी से है, बेस यानी कि आप कह सकते हो बीसी, और बीसी की जो वैल्यू है वो कितनी है 28, 28 सेंटीमीटर है, ठीक है, बेस। अच्छा, आपसे पूछा जा रहा है कि find the value of height. अब जो इसकी हाइट है, ठीक है, हाइट की वैल्यू आपसे पूछा जा रहा है कि हाइट की वैल्यू क्या है, ये आप फाइंड आउट करो, ठीक है। तो हाइट का मतलब ये बोला जा रहा है इस वाली वैल्यू की, देखो इसकी बात की जा रही है, यानी कि हाइट का मतलब यहाँ पे क्या है कि आपसे पूछा जा रहा है कि ए बी की वैल्यू क्या होगी, ये आप लोग कैलकुलेट करो और बताओ, ठीक है, ये आपके पास है। तो देखो सबसे पहले आपको इसका फार्मूला पता होना चाहिए। अब देखो सोल्यूशन कैसे करेंगे, तो डायग्राम I hope clear हो गया होगा, क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन क्या है ये भी क्लियर हो गया होगा। बीसी गिवन है, ए बी हमें कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले लिखोगे सोल्यूशन और ये जो डायग्राम वगैरह है जो है इसे ड्रॉ कर लोगे और उसके बाद स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करेंगे। तो इसका जो फार्मूले का एरिया कैलकुलेट करने का जो फार्मूला होता है बेसिकली ये होता है बच्चों, पहले तो आप फार्मूला लिखोगे कि area of triangle ABC is equal to होता है वन बाई टू, ठीक है, क्या बोलोगे, जो इसका जो फार्मूला होता है one by two base into height होता है, ये फार्मूला होता है, बेस इंटू हाइट होता है। अच्छा, अब one by two as it is लिख लिया मैंने यहाँ पे। बेस की वैल्यू क्या है यहाँ पे, बेस की जगह आप लिख सकते हो बी सी, हाइट की जगह क्या लिख सकते हो, ए बी लिख सकते हो। और जो इसकी जो वैल्यू कहूँ, एरिया की अगर बात करूँ, ये आपके पास ऑलरेडी गिवन है कि ये फोर्टी सेंट फोर्टी है, तो मैं यहाँ पे फोर्टी लिख लेता हूँ, ठीक है। बाकी बेस की वैल्यू भी नेक्स्ट स्टेप में मैं क्या करूंगा, बेस की वैल्यू भी रख दूंगा, यानी कि अब मैं यहाँ क्या करूंगा forty, this implies forty is equal to one by two B C. अच्छा, बी सी की वैल्यू भी हमारे पास है, वो कितनी है, ट्वेंटी एट सेंटीमीटर है, तो मैंने यहाँ ट्वेंटी एट रख दिया। अब हमारे पास क्या रह गया, ए बी की वैल्यू बस हमें फाइंड आउट करनी है भाई, ठीक है। तो I hope यहाँ तक क्लियर हो गया होगा, अगर नहीं क्लियर हुआ तो एक बार स्टेप बाय स्टेप पूछ सकते हो कि सर ए बी के लिए। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, एरिया की वैल्यू फोर्टी था, फोर्टी रख दिया, बीसी, बीसी की वैल्यू यानी बेस की वैल्यू ट्वेंटी एट था, वो रख दिया। अब हमें क्या करना होगा, इस ए बी को फाइंड आउट करना होगा। ए बी को फाइंड आउट करने के लिए एक तरफ रखेंगे ए बी को, बाकी चीजों को शिफ्ट करेंगे और फिर हम इसे सॉल्व कर लेंगे। उससे पहले मैं क्या करता हूँ, इसे टू वन जा टू और टू के टेबल से ट्वेंटी एट को डिवाइड कर लेता हूँ। जब टू के टेबल से ट्वेंटी एट को डिवाइड करूंगा तो टू वन जा टू और उसके बाद कह सकता हूँ कि टू फोर जा एट, यानी कि फोर्टीन आ जाएगा मेरे पास, ठीक है। अच्छा, अब देखो नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे कर देता हूँ मैं। नेक्स्ट स्टेप पे मैं क्या कर रहा हूँ, अब मैं लिख सकता हूँ कि फोर्टी इज इक्वल टू हो जाएगा हमारे पास fourteen multiply by A B हो गया, ठीक है। अब ए बी की वैल्यू ही फाइंड आउट करनी है, तो A B is equal to हो जाएगा फोर्टी डिवाइड बाय फोर्टीन। अब डिवाइड में क्यों आया, क्योंकि यहाँ पे ये दोनों मल्टीप्लाई में थे, और जब भी मल्टीप्लाई का कोई नंबर है आपके पास है और उसकी जो साइड चेंज करोगे तो साइन जो है बच्चों वो भी चेंज हो जाएंगे। It means ये है कि जो भी मल्टीप्लाई में है आपके पास वो जब साइड चेंज करेगा तो वो किस में हो जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा। और इसी तरह डिवाइड जो होता है जब उसे साइड चेंज करते हो तो वो क्या होता है, मल्टीप्लाई में हो जाता है, ठीक है, यानी कि उल्टा होता है, वाइस वर्सा रिवर्स हो जाता है, ठीक है। तो अब हमारे पास जो ए बी की वैल्यू है, तो ए बी की वैल्यू हमारे पास क्या होगा, इसको सॉर्ट आउट कर लेते हैं। तो टू के टेबल से डिवाइड कर रहा हूँ, ये सेवन हो गया, टू सेवन जा फोर्टीन, और फोर्टी को डिवाइड करोगे ट्वेंटी आ गया, यानी कि आपके पास क्या आ गया ट्वेंटी बाई सेवन। अब डेसिमल में निकालने का काम भाई आप लोग करो और मुझे भी कमेंट करके बताओ ए बी की वैल्यू क्या है, ठीक है। इसके बाद बच्चों मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ कि A B is equal to हम लिख सकते हैं ट्वेंटी बाई सेवन। अब डेसिमल में निकालो और मुझे भी वैल्यू बताओ कि ए बी की वैल्यू क्या आ रही है, ठीक है। चलो जल्दी से कमेंट करो, बताओ क्या आंसर आ रहा है, और कोई क्वेश्चन है तो क्वेश्चन भी पूछ सकते हो।
जल्दी से सॉल्व करो, ट्वेंटी को सेवन से डिवाइड करो, जो भी आंसर आ रहा है उसे मुझे बताओ भी कि आंसर क्या आ रहा है। ट्वेंटी को सेवन से डिवाइड करो, बाकी बच्चे भी रिप्लाई करो भाई, जिन जिन जो बच्चे क्लास देख रहे हैं, Live Class में अटेंड कर रहे हैं, अपना नाम बताओ। दो बच्चों ने कमेंट किया बस, बाकी बच्चे कमेंट नहीं कर रहे हैं भाई, कमेंट करो। और अगर कोई डाउट है, नहीं समझ में आ रहा है तो पूछ भी सकते हो, ठीक है। और ये जो क्लास है डेली सुबह छः बजे लेके आता हूँ बच्चों में, तो आप लोग भी अपने घर में क्वेश्चन सॉल्व करो, जो डाउट है सुबह उठकर छः बजे ज्वाइन करके क्लास में पूछ भी सकते हो, ठीक है। और हाँ, क्लास फिफ्थ वाले बच्चे आज लास्ट चैप्टर की जो वीडियो है आपकी नेक्स्ट वीडियो वो भी आज आ जाएगी, तो आप वो भी देख सकते हो। चलो भी पूछो भी, आ, मुझे पहले तो आंसर बताओ इसका आंसर कि आपका आंसर क्या आ रहा है, ठीक है, जल्दी से बताओ। ठीक है बच्चे, जल्दी से बताओ क्या आंसर आ रहा है, मैं वेट कर रहा हूँ आप लोगों का रिप्लाई का। ठीक है, हेलो गुड मॉर्निंग। ठीक है, आप क्वेश्चन सॉल्व करो और आंसर बताओ क्या आंसर आ रहा है। बहुत ईजी सा क्वेश्चन है, कोई मुश्किल क्वेश्चन नहीं है, तो सब लोग इसका आंसर कर सकते हैं। फटाफट आंसर बताओ क्या आएगा। अच्छा, टू पॉइंट एट फाइव बताया, ठीक है, चेक करते हैं भाई ये सही है गलत है। बाकी बच्चे भी करो, बाकी बच्चे भी रिप्लाई करो भाई क्या आंसर आ रहा है। मैंने बोला था कि ट्वेंटी को भाई डिवाइड करना है, किससे डिवाइड करना है, सेवन से करना है, ठीक है भाई, यही आंसर आ जाएगा आपके पास। अब सेंटीमीटर और लगाया करो, सेंटीमीटर मीटर जो भी यूनिट होता है वो और लगाया करो, ठीक है। यानी कि जो भी आंसर है आपका, उस आंसर में आपने क्या करना है कि भाई जो भी वैल्यू है उस वैल्यू के साथ उसकी यूनिट जरूर लगाया करो। जब आप यूनिट लगाते हो तब जाके करेक्ट आंसर वो माना जाएगा, ठीक है। तो, तो यूनिट लगाना मत भूला करो, ठीक है। यही करेक्ट आंसर है वैसे कि करेक्ट आंसर आप लोग लिख सकते हो कि भी तो जो वैल्यू है, किसकी वैल्यू आपने फाइंड की है, हाइट की वैल्यू फाइंड की है। हाइट का मतलब यहाँ पे क्या है, ए बी। तो आप लोग लिख सकते हो कि A B is equal to कह सकते हो, A B is equal to two point eight five centimetre, ठीक है। तो ये लिखना मत भूला करो भाई, यूनिट लगाना नहीं भूलना है, ठीक है। प्रॉपर तरीका आंसर लिखने का यही है कि A B is equal to two point eight sorry two point eight five centimetre, ठीक है। चलो हो गया क्वेश्चन क्लियर हो गया। चलो अब किसी का नेक्स्ट क्वेश्चन है, डाउट है पूछो जल्दी, अदरवाइज फिर मैं क्लास वाइंड अप करूंगा, ज्यादा लंबा नहीं खींच पाऊंगा क्योंकि मुझे भी निकलना होगा। जल्दी पूछो बच्चों, टाइम देर मत करो भाई, थोड़ा जल्दी करो, क्वेश्चन पूछो फटाफट, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। इजी क्वेश्चन था, इस टाइप का एक क्वेश्चन मैं भी दे दूं सॉल्व करने के लिए।
एक क्वेश्चन मैं दे देता हूँ इसी टाइप का, जिसमें आपको बेस गिवन होगा, हाइट गिवन होगा, या फिर कुछ एक चीज़ मिसिंग होगी, जो मिसिंग होगी वो कैलकुलेट करना होगा, ठीक है। तो देखो एक क्वेश्चन मेरी तरफ से बिल्कुल एज है ऐसा ही जिस टाइप का ये क्वेश्चन है इसी टाइप का क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ, जरा ध्यान से देखो। तो जिस जैसे आपने ये वाला क्वेश्चन सॉल्व किया बच्चों, उसी टाइप से सपोज कर लो भाई ये मेरी तरफ से क्वेश्चन है कि आपके पास अगेन अगर आपके पास एक राइट एंगल ट्राइंगल है, कुछ भी नाम रख लेता हूँ, से नाम रख लेते हैं एम एन ओ, ये मैंने नाम रख लिया। अब आपके पास क्या है, बेस गिवन है। बेस का मतलब यहाँ पे क्या है, आ, बेस का मतलब मैं बोल सकता हूँ एन ओ गिवन है। एन ओ की वैल्यू मैं मान लेता हूँ कि ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर आपके पास है। अच्छा, उसके अलावा मैं आपको एरिया और दे देता हूँ भाई, एरिया is equal to मान लेता हूँ आपके पास हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर है, ठीक है। और मैं आपसे कह रहा हूँ कि मुझे हाइट कैलकुलेट करके बताओ कि हाइट कितनी आएगी, ठीक है। और हाइट की जगह यहाँ पे क्या है, हाइट की जगह कह सकता हूँ एम एन है, वैल्यू है। तो एम एन कैलकुलेट करो और मुझे भी बताओ इसका एरिया क्या है, मतलब एरिया गिवन है, उसके बाद बेस भी गिवन है, और जो हाइट है ये आपके लिए क्वेश्चन मार्क है, ठीक है। यानी कि आपको इस वाली वैल्यू को फाइंड आउट करना है, इस एम एन की वैल्यू क्या होगी, कैसे करोगे, सॉल्व करो बताओ। और ये आपके पास 90 डिग्री का है, 90 डिग्री का मतलब ये, ये क्या है, राइट एंगल ट्राइंगल है, ठीक है। जब भी किसी ट्राइंगल के अंदर वन एंगल 90 डिग्री का होता है तो उसे हम राइट एंगल ट्राइंगल कहते हैं, हिंदी में समकोण त्रिभुज बोलते हैं उसे, ठीक है। तो चलो सॉल्व करो इसे और बताओ मुझे आंसर क्या है। और इस बीच में किसी और बच्चे का कोई डाउट है तो वो भी आप पूछ सकते हो। आ, देख रहा हूँ मैं क्वेश्चन आ रहे हैं मेरे पास, तो एक क्वेश्चन है 56 multiply by bracket open four six hundred forty eight multiply by again bracket open five five six seven eight plus again bracket open eight zero eight six five. ठीक है बच्चों, अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन मैं लेता हूँ, जो क्वेश्चन टाइप किया है उसे लेता हूँ। इस बीच में फटाफट आप ये कैलकुलेट करो और मुझे भी बताओ इसका रिजल्ट क्या है, ठीक है। यानी कि जो एम एन बोला है मैंने, एम एन की वैल्यू फाइंड आउट करो और मुझे बताओ, ठीक है। ये दोनों चीज सॉल्व करो और ये वाला क्वेश्चन, और उसके बाद मुझे कमेंट करके बताना। इस बीच ये जो क्वेश्चन आया हुआ है उस क्वेश्चन को मैं स्क्रीन पर लिख देता हूँ तब तक, ठीक है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग पहले ही क्वेश्चन को सॉल्व करोगे और मुझे यहाँ Comment Box में रिप्लाई भी करोगे, ठीक है। तो जो बच्चे एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे हैं इस क्लास में, बिल्कुल एक्टिव है, वो बच्चे रिप्लाई करेंगे, जरूर करेंगे भाई, ठीक है। तो आंसर क्या है वो भी मुझे बताना। अच्छा, उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन मैं लेने वाला हूँ, मैं तब तक क्वेश्चन लिख देता हूँ भाई, क्वेश्चन क्या है। आ, एक मिनट, अरे डिलीट कर दिया क्या कमेंट? अभी तो क्वेश्चन था, डिलीट कर दिया शायद, क्या अभी दिख रहा था, अब नहीं दिख रहा। तो बच्चे डिलीट मत किया करो, जब आप लोग डिलीट कर देते हो भाई फिर मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं रह नहीं जाता कि उस क्वेश्चन को मैं कैसे लिखूं। तो क्वेश्चन डिलीट मत किया करो, अभी दिख रहा था, अभी शायद आप लोगों ने डिलीट कर दिया शायद उसे, अब दिख अब दिख नहीं रहा मुझे। आ, दोबारा क्वेश्चन टाइप कर दो बच्चों, क्वेश्चन दिख रहा था गायब, हाँ दिख रहा है, अब दिख रहा है। क्वेश्चन ये है 56, LIVE CHAT में ही क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो मैं क्वेश्चन लिख देता हूँ पहले, 56 मल्टीप्लाई बाय ब्रैकेट ओपन 648। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट है अगेन ब्रैकेट ओपन और इसमें वैल्यू है 5678, ठीक है। आ, फिर प्लस का साइन है, अगेन ब्रैकेट ओपन 80864, ठीक है। आ, उसमें माइनस करना है 567, फिर ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। उसके बाद ये वाला ब्रैकेट भी क्लोज और उसके बाद जो नेक्स्ट ब्रैकेट है यानी कि ये वाला जो ब्रैकेट आप दिख रहे हो इसे भी क्लोज कर देते हैं, ठीक है। और लास्ट में क्या है कि मल्टीप्लाई बाय मल्टीप्लाई बाय 67, ये क्वेश्चन है पूरा कंप्लीट, ठीक है। तो इसे हमें सॉल्व करना है, ठीक है भाई। सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व करेंगे और उसके बाद सॉल्व करेंगे। इस बीच में मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि भाई आप लोग फटाफट ये जो क्वेश्चन मैंने स्क्रीन पर दे रखा है ये ट्रायंगल वाला, इसे सॉल्व करोगे और इसका मुझे आंसर भी बताओगे, ठीक है। तब तक मैं इसे सॉल्व कर रहा हूँ, जब तक आप पहले वो सॉल्व करना उसके बाद इस क्वेश्चन पे आना, ठीक है भाई। ये नहीं कि भाई क्वेश्चन छोड़ दो, क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, उसे सॉल्व करके बताना है। सर नहीं किया है, हाँ तो करो ना सॉल्व, नहीं किया है क्या वो, ये कोई बहाना थोड़ी है भाई। क्लास जब अटेंड कर रहे हो तो क्वेश्चन सॉल्व करो, सॉल्व करके मुझे बताओ क्या आंसर आ रहा है, ठीक है। और इससे पहले मैंने क्वेश्चन समझाया भी आप लोगों को कि क्वेश्चन करना कैसे है। अच्छा, अब जैसे इसको सॉल्व करोगे तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, इस ब्रैकेट को सॉल्व करोगे, यानी कि फाइव हंड्रेड, फाइव, ये 567 को इसमें माइनस कर लेंगे, ठीक है। रफ में चाहो तो यहाँ पे माइनस करके देख लो, ठीक है। 5 6 7 ये माइनस कर लो तो यहाँ आपके पास 14 हो जाएगा, 14 में 7 माइनस करोगे 7, अब यहाँ 5 हो गया, 5 में 6 माइनस करोगे यानी 15 में से 6 माइनस करोगे 9 हो जाएगा, 1 बोरो कर चुके हो ऑलरेडी, तो यानी कि 7 में 5 माइनस करोगे 2, यानी कि 80,297 माइनस करने पे आ गया। तो मैं अब इसे लिख सकता हूँ कि 56 multiply by 648 again bracket open five six seven eight plus, अब इसको जब सॉल्व करोगे तो ये आपके पास क्या आएगा, 80,297 ब्रैकेट क्लोज मल्टीप्लाई बाय 67, ठीक है। अब इसको यानी कि 80,297 में क्या करना है आपको, ये 5678 इसको प्लस कर दो, 5678 इसे प्लस करो और बताओ भी प्लस करके क्या आ रहा है, ठीक है। वो हम क्या करेंगे बच्चों, इस प्लेस पे यानी जो ब्रैकेट है इस ब्रैकेट की जगह इसकी वैल्यू प्लस करके लिख देंगे। तो ये आपके पास जब इसे प्लस करोगे तो 8 और 7 प्लस करोगे 15, 5 आ गया, और ये 9 और 7 प्लस करोगे 16, और 1 और फॉरवर्ड करोगे इसमें 16 प्लस 1 क्या हो गया, 17 हो जाएगा, ठीक है सर। ये लिखा 1 आ गया, 6 और 2 8 हो गया, 8 प्लस 1 9 हो गया। अब, अब ये 0 और 5 ऐड करोगे 5 हो गया, और आपके पास एट हो गया, यानी कि eighty five thousand nine hundred seventy five इसकी जगह आ रहा है, ठीक है भाई। और इस वैल्यू को यहाँ रख देंगे, यानी कि फिफ्टी सिक्स को मल्टीप्लाई करोगे, सिक्स हंड्रेड लिख सकता हूँ मैं, सिक्स हंड्रेड फोर्टी एट, और इसको क्या करोगे, मल्टीप्लाई करोगे, ये जो ब्रैकेट था बच्चों जहां हमें प्लस करना था उसकी जगह ये वैल्यू रख दोगे eight five nine seven five, और उसके बाद लास्ट में सिक्सटी सेवन है, ये आपके पास आ गया। तो अब ऐसा करो भाई, इस पूरे को मल्टीप्लाई करो और अपना आंसर निकाल लो, यानी कि फिफ्टी सिक्स को पहले इन दोनों को साथ मल्टीप्लाई कर लो, उसके बाद ये eight five nine seven five को सिक्सटी सेवन से मल्टीप्लाई करो, जो भी रिजल्ट आता है इसका रिजल्ट और फिर इसका रिजल्ट, इन दोनों का जो भी आंसर आता है उनको आपस में और मल्टीप्लाई करो, बड़ा सा नंबर आपके पास मल्टीप्लीकेशन में आ जाएगा, अब वही आपका फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो जल्दी से सॉल्व करो, बताओ। अच्छा, इस बीच जो प्रीवियस क्वेश्चन जिसमें मैंने बोला था कि भी मुझे आंसर कैलकुलेट करके बताओ, तो बच्चे बता रहे हैं सर एट हंड्रेड सेंटीमीटर आ रहा है। स्क्वायर क्यों आ रहा है भाई, ये एरिया थोड़ी कैलकुलेट किया आपने जो सेंटीमीटर स्क्वायर लिख रहे हो। सेंटीमीटर स्क्वायर सिर्फ एरिया किसमें लिखते हैं, सेंटीमीटर स्क्वायर लिखते हैं सिर्फ उसमें जिसमें आप एरिया कैलकुलेट करो। मैंने यहाँ आपको एरिया कैलकुलेट करने के लिए थोड़ी बोला है, मैंने तो यहाँ एम एन कैलकुलेट करने के लिए बोला है, ठीक है। यहाँ पे इसमें सॉल्व किया, एम एन के लिए बोला है भाई। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते थे, एरिया इज इक्वल टू कह सकते हो one by two M N multiply by N O, ये था क्वेश्चन। और एरिया की वैल्यू तो मैं आपको ऑलरेडी दे चुका था कि भाई हंड्रेड आपके पास ये एरिया है, वन बाई टू है, इसे वन बाई टू लिख लिया। एम एन, एम एन की वैल्यू आपके पास फाइंड आउट करनी थी तो एम एन यहाँ ऐसे लिख लोगे। उसके बाद ये जो एन ओ है, एन ओ का मतलब ये है कि भाई आपके पास ये ट्वेंटी फाइव, इस ट्वेंटी फाइव को सॉल्व करना था भाई। अब एम एन की वैल्यू चाहिए आपको, तो एम एन, एक मिनट, एम एन को इधर रहने दोगे, थोड़ा सा बड़ा लिख देंगे, आ, देखो रेड कलर में लिखता हूँ ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। तो ये आपके पास जो एम एन की वैल्यू है, इस एम एन की वैल्यू फाइंड आउट करनी थी, तो उसके लिए हमें क्या करना था, इस हंड्रेड को जो यहाँ ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई में है वो तो डिवाइड में आ जाएगा, और टू जो डिवाइड में है वो ऊपर मल्टीप्लाई में आ जाएगा, वन ऊपर मल्टीप्लाई में नीचे डिवाइड में, इस तरह से सॉल्व करना था, ठीक है। यानी कि ट्वेंटी फाइव नीचे डिवाइड में और टू इधर मल्टीप्लाई में। तो अगर मैं इसे डिवाइड करूँ ट्वेंटी फाइव के टेबल से, ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर जा, सिंपली आप बता सकते हो कि सर ट्वेंटी फाइव फोर जा अगर हम लोग बात करें तो हमारे पास कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव फोर जा फोर हंड्रेड, क्या नाम है, हंड्रेड हो गया, यानी कि फोर को और टू को मल्टीप्लाई करोगे और, और रिजल्ट निकाल लोगे। बहुत इजी तो इजी सा तो क्वेश्चन था, यानी कि आपके पास जो आंसर आएगा एट सेंटीमीटर आंसर आना था। एट हंड्रेड पता नहीं क्यों बता रहे हो मुझे, एट हंड्रेड नहीं आएगा और सेंटीमीटर स्क्वायर क्यों आएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर भी नहीं होगा बच्चों, सिर्फ सेंटीमीटर होगा। यानी कि एम एन की अगर वैल्यू की बात करूं तो ये आपके पास एट सेंटीमीटर आएगा इस क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। अब ये जो मल्टीप्लीकेशन वाला क्वेश्चन है बच्चों, इसे पूरा सॉल्व करना और मुझे भी बताना कि भी क्या आंसर है, ठीक है।
ये मल्टीप्लिकेशन का काम रह गया। उस बीच में एक लास्ट क्वेश्चन और ले लेता हूँ आज का, उसके बाद क्लास वाइंड अप करूंगा। The value of yuan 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 is in Indian rupees is 5.50 rupees. Leena's aunty bought a present for her from the China, it cost rupees 30 yuan, find the cost in Indian rupees. ठीक है भाई, एक एक इसमें क्या है कि एक बच्ची है, उसकी आंटी उसके लिए गिफ्ट लेके आई, और ये जो गिफ्ट लेके आई ये चाइना से लेके आई है। तो चाइना की जो करेंसी है उसके अकॉर्डिंग आपके पास वैल्यू गिवन है, और यहाँ पे आपने क्या करना है, उस जो भी वैल्यू है आपके पास उसे इंडियन रुपीस में कन्वर्ट कर देना है। ठीक है, तो बच्चों ये उम्मीद करता हूँ ये मल्टीपल मल्टीप्लिकेशन वाला क्वेश्चन आप लोग सॉल्व कर दोगे। इसमें मल्टीप्लिकेशन करना है, ठीक है, मैं लीव कर रहा हूँ, छोड़ रहा हूँ इसको, और एक बच्चे ने आंसर भी कर दिया है, तो वहां से आप इसे सॉल्व कर सकते हो। चलो अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन ले रहा हूँ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास है ये स्क्रीन पर आप लोग देख सकते हो कि युआन की वैल्यू आपके पास गिवन है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन में पहले वैल्यू ऑफ युआन में लिख लेता हूँ, value of value of yuan, यूनान नहीं है भाई, युआन है, ठीक है, थोड़ा सा देखना ठीक करना ये युआन। इसकी वैल्यू अगर बात करें इंडियन करेंसी के हिसाब से तो वो आपके पास है रुपीज 5.50, ठीक है, ये वैल्यू है। अच्छा, कॉस्ट ऑफ प्रेजेंट यानी कि कॉस्ट ऑफ गिफ्ट की अगर बात करो, प्रेजेंट लिख लो, गिफ्ट कह लो, कुछ भी आप लिख सकते हो, उसकी अगर बात करो उसका कॉस्ट कितना है, 30 युआन है, 30 युआन आपके पास इसका कॉस्ट है। और हमें इंडियन करेंसी के अकॉर्डिंग फाइंड आउट करना है कि cost in Indian currency in rupees लिख लेता हूं, इंडियन करेंसी का मतलब है इन रुपीस, तो उसके लिए मैं क्या करेंगे, इस 30 को मल्टीप्लाई कर लेंगे 5.50 से और हमारे पास आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो पहले जो आपके पास 5.50 है इसमें से डेसिमल रिमूव करो। डेसिमल रिमूव करने के लिए मैं क्या करूंगा, 5.50 को लिख सकता हूं 550 डिवाइड बाय 100 लिख सकता हूं बच्चों। डेसिमल रिमूव करने के लिए मैंने क्या किया, यहां पर देखा कि 2 डिजिट है after decimal, it means I have to mention और राइट 2 0, ठीक है, 1 के साथ मैं क्या करूंगा, 2 0 लगा दूंगा। अच्छा, अब आपके पास जो ये कैलकुलेशन है इसे आप सिंप्लीफाई कर लो, सॉल्व कर लो, आपके पास आंसर आ जाएगा। बहुत ईजी है, जीरो को जीरो से कैंसिल कर दिया यहाँ पे मैंने, अगेन इस जीरो को इस जीरो से कैंसिल कर दिया, तो बचा क्या आपके पास 3 मल्टीप्लाई बाय 55 डिवाइड बाय 1 है, इसे लिखो या मत लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता, तो मैं अब नहीं लिखूंगा। तो आपके पास ये जो 3 है और 55 है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, आंसर आ जाएगा। तो जल्दी से मल्टीप्लीकेशन करो, ठीक है, और मुझे भी बताओ भाई आंसर क्या है, यानी कि 55 को 3 से मल्टीप्लाई करके आंसर बताओ, आंसर क्या आ रहा है, ठीक है, इजी सा कैलकुलेशन है और मुझे लगता है सब बच्चे इसका आंसर दे सकते हैं। ठीक है, तो जल्दी से बताओ कि इंडियन रुपीस के अकॉर्डिंग इसका कॉस्ट कितना होगा वो बताओ, सबको बताना है भाई, जल्दी से बताओ क्या आंसर आ रहा है।
जल्दी बताओ इसका कॉस्ट कितना आ रहा है इंडियन रुपीस के अकॉर्डिंग, यानी कि आप लिख सकते हो रुपीस इंडियन करेंसी के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो 55 को 3 से मल्टीप्लाई करना है और आंसर लिखना है। चलो बताओ भाई क्या आंसर है, वेट कर रहा हूँ आप लोगों के आंसर का। और भाई इस वीडियो को लाइक कर दो भाई, लाइक करके शेयर भी कर दो बच्चों इस वीडियो को, कि बहुत सारे बच्चों को पता नहीं लगता कि सुबह सुबह सर क्लास लेते हैं, तो भाई इस जो वीडियो है उसके नीचे जो शेयर करने का आपके पास ऑप्शन भी है, लाइव चैट के बाद देखो एक शेयर करने का ऑप्शन है, तो उसे शेयर भी कर दो अपने दोस्तों में, ताकि बाकी फ्रेंड भी ज्वाइन कर सके और हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चन हो सके, ताकि हम इसे सॉल्व कर सके और हमारी प्रैक्टिस बहुत अच्छे से हो सके बच्चों, ठीक है। चलो जल्दी से भाई कमेंट करके बताओ क्या आंसर आ रहा है, बहुत ईजी सा। अच्छा ठीक है, अब रुपीज़ वन सिक्सटी फाइव, अच्छा ठीक है, अब आंसर लिखना आ गया भाई, सर जैसे डिमांड करते हैं उसी के अकॉर्डिंग, यानी कि rupees one hundred sixty five is the correct answer. हाँ यही जो आप लोग लिख रहे हो बच्चों यही करेक्ट आंसर है, और इस बार आप लोगों ने रुपीज़ लिखना भी स्टार्ट कर दिया, ठीक है, गुड। यानी कि आप लिख कह सकते हो कि रुपीज़ वन सिक्सटी फाइव क्या है हमारे पास करेक्ट आंसर है, ठीक है। सब बच्चों ने सॉल्व कर लिया है और सबने मुझे आंसर बताया कि सर ये आंसर आ रहा है, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन है तो पूछो, अदरवाइज फिर मैं क्लास वाइंड अप करूंगा, ठीक है, ये करेक्ट है। क्वेश्चन है तो पूछो बच्चों। Sir what is the expectation, क्या एक्सपेक्टेशन, क्या पूछना चाह रहा हूँ भाई, ऐसे बीच में नहीं समझ पाएगा, क्वेश्चन टाइप करो जब बता पाऊंगा, ऐसे बीच में मैं कैसे कैसे बताऊंगा। क्वेश्चन टाइप करो जब क्लियर होगा। सर what is expectation, ये तो भाई अब क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड करती है ना, ऐसे बीच में ऐसे मीनिंग तो नहीं बता पाऊंगा जब तक आप कोई क्वेश्चन नहीं पूछोगे। तो क्वेश्चन पूछो और उसके बाद ही मैं आपके आंसर दे पाऊंगा। क्वेश्चन पूछो। अच्छा सर twenty five, twenty eleven, twenty three तथा एक्स का औसत फोर्टी है, ठीक है, ग्यारह, तेईस और एक्स का औसत चालीस है, एक्स का मान क्या होगा? कुछ ऑप्शन भी दे रखा है कि छः, चालीस, अस्सी, एक सौ बीस, ठीक है भाई, बहुत आसान सा क्वेश्चन है, एवरेज बेस्ड क्वेश्चन है, आपके पास ऑप्शन भी दे रखा है और आपको सॉल्व कैसे करना है ये भी मैं बता देता हूँ। तीन ही नंबर है ना ये, इलेवन, ट्वेंटी थ्री और एक्स, और तो नंबर नहीं है, अगर वो और नंबर है तो वो भी आप बता सकते हो। क्वेश्चन ठीक है ना, अगर क्वेश्चन ठीक है तो देखो कैसे सॉल्व करते हैं। अगर क्वेश्चन बिल्कुल सही टाइप किया बच्चों तो क्वेश्चन बहुत आसान है, बहुत ईजी है, आप लोग इसे सॉल्व कर सकते हो, ज़्यादा मुश्किल नहीं होनी चाहिए इसके अंदर। जिन बच्चों ने भाई लेट ज्वाइन किया है उनको मैं बता देता हूँ कि सुबह छः बजे मैं क्लास लेके आता हूँ, और प्लीज़ इसका जो लिंक है बच्चे अपने फ्रेंड में से शेयर ज़रूर करो, ताकि भाई बाकी से ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे ज्वाइन कर सके और फिर उनके साथ भी हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो ज़्यादा क्वेश्चन होंगे तो ज़्यादा आपकी प्रैक्टिस भी हो पाएगी। तो शेयर नहीं करते हो तो फटाफट शेयर ज़रूर किया करो भाई। अच्छा अब जैसे कि क्वेश्चन पूछा आप लोगों ने, देखो लाइव चैट में, अब हिंदी में इंग्लिश ये हमारे लिए मैटर नहीं करता कि किस लैंग्वेज में क्वेश्चन पूछ रहे हो, क्वेश्चन से मैटर है हमारा, क्वेश्चन सॉल्व कैसे करना है मैं आपको वो सिखाने वाला हूँ इसके अंदर। तो देखो इस क्वेश्चन में जैसा कि आप लोग देख रहे होगे बच्चों कि जैसे आपके पास थ्री नंबर्स आपको गिवन है, तो पहले तो मैं क्वेश्चन को लिख देता हूँ ताकि भी आप लोगों को क्लियर हो जाए कि क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, ठीक है। तो देखो भाई क्वेश्चन में आपके पास जो नंबर्स हैं वो नंबर हैं 11, 11 के बाद 23 और 23 के बाद ये x एक अननोन नंबर है, उसके लिए x दे रखा है। ये तीन नंबर है और इनका जो एवरेज है, एवरेज आपको दे रखा है कि एवरेज क्या होगा 40। एवरेज का मतलब यहाँ पे हिंदी में बोलूँ तो औसत बोल सकते हो, औसत कह लो या एवरेज कह लो, बात एक ही है, ठीक है। वो आपके पास 40 दे रखा है और आपसे बोला गया कि इसका जो x की वैल्यू फाइंड आउट करो। आपसे बोला गया फाइंड द नंबर x, ठीक है, ये क्वेश्चन बोला जा रहा है, फाइंड द वैल्यू ऑफ या फिर नंबर, या फिर आप कह सकते हो x का मान निकालने के लिए आपसे बोला गया ये जो x है इसकी वैल्यू क्या होगी ये बताओ। तो देखो बच्चों, सबसे पहले आपको एवरेज निकालते कैसे हो वो आपको पता होना चाहिए, उसके बाद इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे। तो यहाँ पे मैंने लिखा सोल्यूशन, और सोल्यूशन के बाद मैंने लिखा पहले उसके बाद एवरेज का फार्मूला। तो एवरेज का फार्मूला ये होता है जितने भी नंबर्स है सबका प्लस, यानी कि सम ऑफ ऑल नंबर, यानी कि जितने भी नंबर्स हैं आपके पास उनका योग। हिंदी में लिखूं योग, सभी संख्याओं का योग, ठीक है। हिंदी में अगर लिखना चाहूं तो सभी संख्याओं संख्याओं का योग, यानी कि उनका जोड़, ठीक है। हिंदी में भी लिख दिया मैंने कि भाई जितने भी संख्या है उन सबका जोड़ होगा यहाँ पे। और डिवाइड करते हैं इसे बच्चों number of number of number of ये आपके पास जितने भी नंबर्स हैं, ठीक है, टोटल नंबर्स, ठीक है। यहाँ पे आप क्या लिख सकते हो, टोटल नंबर लिख सकते हो, ज्यादा अच्छा है। जितने भी नंबर्स उसे काउंट करोगे यहाँ पे लिख दोगे। यहाँ पे मैंने लिख दिया टोटल नंबर लिख लिया आपने कि भाई कितने नंबर है आपके पास, यानी कि यहाँ पे कुल संख्या लिख सकते हो कि जितनी भी संख्या है वो उसकी बात की जा रही है। अच्छा, एक ही चीज है, एक बार मैंने हिंदी में बताया, एक बार इंग्लिश में बताया, बस ये फर्क है। तो बच्चों अगर मैं नंबर की बात करूँ, यहाँ पे आपके पास कितने नंबर है, थ्री नंबर्स हैं। फर्स्ट ये है, सेकंड ये है, थर्ड ये है। अच्छा, अब इनका जोड़ यानी कि योग की अगर बात करें, एवरेज आपके पास 40 है तो लो भाई मैंने ये 40 लिख दिया, और जो भी नंबर से आपको प्लस करो, यानी आपने क्या करना है 11 प्लस 23 प्लस एक्स, ठीक है, ये हो गया। और टोटल नंबर कितने हैं हमारे पास, थ्री नंबर्स हैं, वन टू थ्री, ये मैंने यहाँ पे थ्री लिख दिया। अब हमें करना क्या है, इस x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। यहां तक क्लियर हो गया कि 40 is equal to eleven plus twenty three plus x divide by divide by three कैसे आ रहा है, ठीक है ये। अच्छा, उसके बाद अब मैंने एक बच्चे ने आंसर भी कर दिया है, बहुत अच्छे, कि सर मैं उससे मुझसे भी पहले एक बच्चे ने आंसर कर दिया है, बहुत अच्छी स्पीड से कैलकुलेशन करके, वेरी गुड, अच्छा लग रहा है देख करके। अब 11 को और 23 को प्लस करो बच्चों, पहले मैं एक बार लिख देता हूँ, 11 plus twenty three plus x divide by three है आपके पास। अब जो थ्री है आपके पास यहाँ पे जो डिवाइड में, ये यहाँ पे 40 के साथ मल्टीप्लीकेशन में आ जाएगा, और हम लोग 11 को और 23 को प्लस कर लेंगे, तो ये 4 हो गया, ये 3 हो गया, ठीक है। यानी कि आप ये कह सकते हो कि जब इन दोनों को प्लस करोगे तो 34 आ जाएगा, और इधर आपने जो मल्टीप्लाई किया है 40 को 3 से, तो ये आपके पास 120 हो जाएगा, ठीक है। यानी कि 120 is equal to थर्टी फोर प्लस एक्स हो गया। अब एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, 120 में से 34 माइनस करेंगे और हमारे पास आंसर आएगा। एक बच्चे ने आंसर भी बता दिया कि सर हमारा आंसर तो ये आ रहा है, अब देख लो सर आंसर सही है गलत है, अब मुझे बताना है, ठीक है। तो बाकी बच्चे माइनस करो और वैल्यू कितनी है बताओ भाई, यही आंसर आ रहा है या कुछ और आ रहा है, ठीक है। बट बताओ कैलकुलेट करके कि आप लोगों का आंसर क्या आ रहा है, ठीक है भाई। बहुत ईजी है कि आपको 120 में से 34 माइनस करना है, बहुत ईजी था, कोई कैलकुलेशन है, सब बच्चे कर सकते हैं, ठीक है। तो बताओ फाइनल आंसर आप लोगों को कितना आ रहा है, यही आ रहा है या कुछ और आ रहा है? तो मुझे लगता है बाकी बच्चे भी कर चुके होंगे। तो आंसर ये जो बच्चे ने कमेंट किया है, ठीक है, देव यादव लिखा हुआ आ रहा है कि हाँ आंसर बिल्कुल करेक्ट है बच्चे, यानी कि एक्स की वैल्यू हमारे पास कितनी आ रही है, 86 ही हमारे पास आंसर आ रही है, ठीक है। तो ये हमारे पास आंसर हो गया। तो I hope clear हो गया होगा क्वेश्चन क्या था, क्या पूछा था इसके अंदर, वो आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे, ठीक है बच्चे। करेक्ट है, करेक्ट आंसर है, बिल्कुल सही आंसर है, आ, सही है। एटी, एटी सिक्स जितने बच्चे बता रहे हैं मुझे बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है, करेक्ट आंसर है, ठीक है। गुड मॉर्निंग, अब कुछ बच्चों ने देर से ज्वाइन किया है। हाँ बच्चे करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है, आ, सही है। अब देखो एक नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमारे बीच इस बीच में आ गया हमारे पास कि सर ये क्वेश्चन है, आ, इसको सिंप्लीफाई कैसे करना है उसके बारे में क्वेश्चन है, ठीक है। अच्छा ठीक है भाई, तो सबसे पहले मैं क्वेश्चन लिख देता हूँ, जैसे कि ये क्वेश्चन मुझे दिख रहा है, थ्री ब्रैकेट ओपन जो भी ये नंबर है, मैं एक बार क्वेश्चन लिख देता हूँ, आप लोग सॉल्व करो भाई इसे और मुझे भी बताओ क्या आंसर आएगा भाई। बहुत ईजी सा क्वेश्चन है, देखो यहाँ पे लिख रहा हूँ क्वेश्चन, ठीक है, चंदन यादव नाम है, थर्ड ए, ठीक है, कोई बात नहीं, आप तुम्हारा नाम पापा के आईडी से यूज कर रहे होगे तो वहां पे देव लिखा हुआ रहता है, इसलिए मैंने देव यादव बोला। अच्छा ठीक है, आ, देखो क्वेश्चन है हमारे पास ये कि इसे भी सॉल्व करो, three bracket open eighteen plus bracket three plus four. मैं चाहता हूँ भाई आप लोग फिर से मुझसे भी पहले सॉल्व करो और आंसर बताओ इस क्वेश्चन का क्या आएगा। तो सबसे पहले तो ये माइनस करोगे फोर माइनस टू को, फिर जो भी है प्लस करो और फिर फाइनली जो आपका आंसर आ रहा है बच्चों, तो मुझे बताओ क्या आंसर आ रहा है, फटाफट सॉल्व करो। और अच्छा भाई की आईडी है, ठीक है, अब ये क्वेश्चन सॉल्व करो और बताओ क्या आंसर आ रहा है, जल्दी से सॉल्व करो। ऋषभ ने क्वेश्चन पूछा है और सब बच्चे फटाफट बताओ क्या आंसर आ रहा है। इजी कैलकुलेशन है, सब लोग कर सकते हैं, जल्दी से कैलकुलेट करो और बताओ क्या आंसर आ रहा है बच्चों। तो ये थ्री एज it is मैंने यहाँ रहने दिया, पहले मैं इसको सॉल्व कर लेता हूँ। तो हमारे पास 18 प्लस, अब ये थ्री प्लस फोर, अब इनको माइनस करोगे, फोर माइनस टू करोगे तो आपके पास टू आ गया, यानी कि फोर इंटू टू हो जाएगा, ठीक है, ये हो गया। अच्छा उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में, अच्छा नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करो, 87 आ रहा है, बाकी बताओ क्या आंसर आ रहा है। अब थ्री एज it is लिख लिया मैंने यहाँ पे, 18 लिख लिया। अब देखो फोर को टू को मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास क्या आएगा, एट आ गया बच्चों, ठीक है। अब ब्रैकेट क्लोज। अच्छा उसके बाद एज it is जैसे जैसे क्वेश्चन में बोला जा रहा है उसके अकॉर्डिंग से सॉल्व करते चले जाओ। तो एट और थ्री को प्लस करोगे तो आपके पास क्या आएगा, इलेवन आ जाएगा, ठीक है भाई। अब ये थ्री है, एटीन और इलेवन को प्लस कर लो जो कि मल्टीप्लाई में आ जाएगा। तो ये आपके पास या नाइन और टू, यानी कि कह सकते हो twenty nine plus twenty nine into three आ गया। अच्छा अब आप लोग बताओ भाई ट्वेंटी नाइन को जब थ्री से मल्टीप्लाई करोगे, अरे वाह बहुत अच्छा लगा, बहुत सारे बच्चे मुझसे भी पहले आंसर कर रहे हैं, वेरी गुड, यानी कि आप लोगों ने अब स्पीड पकड़ ली भाई, ठीक है। तो आंसर जो बता रहे हो आप लोग एटी सेवन, यही इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। ठीक है बच्चे बिल्कुल करेक्ट है, सब बच्चे बिल्कुल करेक्ट आंसर बता रहे हैं कि एटी सेवन, हाँ ठीक है भाई यही हमारा करेक्ट आंसर है। तो आप लिख सकते हो कि हाँ भाई करेक्ट आंसर क्या है हमारे पास, एटी सेवन ही है, ठीक है गुड। अच्छा उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन किसी बच्चे ने कमेंट किया था, मैं उसे पिक कर लेता हूँ। नेक्स्ट आपके पास एक क्वेश्चन है, थोड़ा सा ऊपर है कि टू हंड्रेड ट्वेंटी, मैं क्वेश्चन लिख देता हूँ, ठीक है। ये स्क्रीन पे नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है बच्चों, देखो। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर आपके आ रहा है और फटाफट सॉल्व करो, जैसे आप लोग स्पीड अच्छी स्पीड में सॉल्व कर रहे हो वैसे ही करो। टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव divide by fifteen, ठीक है, plus twenty eight multiply by eight minus two hundred fifty six divide by sixteen, ये आपको सॉल्व करना है भाई। सबसे बेटर ये है कि आप बोर्ड मार्क्स यूज करो ताकि मिस्टेक ना हो। बोर्ड मार्क्स रूल यूज करो बच्चों और उसके अकॉर्डिंग ही सॉल्व कर लेना, ठीक है। जिसमें ये होता है पहले ब्रैकेट सॉल्व करते हैं, then operation, उसके बाद डिवाइड करते हैं, डिवाइड के बाद मल्टीप्लिकेशन करते हैं, उसके बाद एडिशन करते हैं और सबसे लास्ट में क्या करते हैं, सब्ट्रैक्शन करते हैं। इस रूल को यूज करके इस क्वेश्चन को सॉल्व करो और भाई थोड़ा सा जल्दी से बताओ आंसर क्या आएगा। यानी कि जहां भी डिवीजन दिख रहा है आप लोगों को वो काम पहले कर लेना। ये देखो ये डिवीजन दिख रहा है, उसके बाद देखो यहाँ पे भी डिवीजन दिख रहा है, वो पहले करोगे, उसके बाद मल्टीप्लिकेशन करोगे, उसके बाद एडिशन। यानी कि सबसे पहले क्या करना है आपको, डिवीजन करना है, उसके बाद मल्टीप्लिकेशन करना है, उसके बाद एडिशन करना है, अब सबसे एंड में जाकर के माइनस करोगे, ठीक है। जल्दी से सॉल्व करो इस क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन में बताओ आंसर क्या आ रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत सारे बच्चे बहुत अच्छी स्पीड में कैलकुलेट कर रहे हैं, ठीक है। तो मुझसे पहले सॉल्व करो भाई और बताओ, देखते हैं आंसर, सही आंसर और सबसे पहले आंसर किसका आता है। तो मैंने बता दिया आपको कि पहले डिवीजन करना है। तो अब 225 जो है बच्चों, 225 को 15 से डिवाइड करो। बहुत ईजी सा कैलकुलेशन है, आ, मुझे नहीं लगता ज़्यादा प्रॉब्लम किसी को होनी चाहिए कि 225 को 15 से डिवाइड करना। तो अगर आप लोग अच्छे से भी टेबल जानते हो 15 के, तो 15 को जो 50, 15 को 15 से मल्टीप्लाई करते हो तो आपके पास क्या आता है, 225 आता है। तो जब आपने इसको सॉल्व किया होगा यानी कि डिवाइड किया होगा इसको, तो आपके पास ये 15 आ जाएगा, ठीक है। अब ये जो 12 इंटू एट है इसको एज it is लिख लेता हूं मैं। और फिर नेक्स्ट स्टेप में ये जो दिख रहा है 256 है, ठीक है, उसको डिवाइड किससे करोगे, 16 से कर लोगे। अब जब 16 को 16 से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास क्या रिजल्ट आता है, 256 आता है। अब 256 को जब आप 16 से डिवाइड करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, तो कहोगे सर 16 ही आएगा, ठीक है, इसको डिवाइड करके।
ये आ गया। अब मैंने कहा था कि भाई पहले तो डिवाइड करो, तो डिवाइड वाला काम कर लिया है। उसके बाद मैंने कहा था मल्टीप्लाई नेक्स्ट स्टेप में करना। चलो भाई अब मल्टीप्लाई कर लो, यानी कि अब आपको क्या करना है, ट्वेल्व को एट के मल्टीप्लाई करना है। ट्वेल्व का टेबल अगर आपको अच्छे से लर्न है तो आप लोग डायरेक्ट लिख सकते हो कि ट्वेल्व एट ज़ा नाइन्टी सिक्स होता है, ये नाइन्टी सिक्स हो गया, और ये सिक्सटीन है, ये सिक्सटीन यहाँ पे लिख लिया, ठीक है। अच्छा अब आपने क्या करना है, अभी एडिशन कर लेना है, यानी कि इन दोनों को फिफ्टीन को और नाइन्टी सिक्स को प्लस करोगे। बहुत ईजी सा कैलकुलेशन है कि नाइन्टी सिक्स में आपने फिफ्टीन ऐड कर लेना है, ठीक है। तो जब इसे ऐड करोगे तो वन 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 यानी कि वन हंड्रेड इलेवन आ जाएगा। अब इसमें सिक्सटीन माइनस करो तो बहुत सारे बच्चे ने आंसर बता दिया कि सर आंसर जो आएगा नाइन्टी फाइव आएगा। देख लेते हैं भाई कि वन हंड्रेड इलेवन में सिक्सटीन माइनस करके कि हमारा आंसर क्या ये आएगा। तो इस तरह से आपने क्या करना है कि भाई इसमें सिक्सटीन माइनस करोगे, तो जब माइनस करोगे तो हाँ भाई ये आपके पास नाइन्टी फाइव जो है बिल्कुल करेक्ट है। सब बच्चों ने आंसर यहाँ पे, सबने तो नहीं, अभी दो बच्चों ने आंसर किया है नाइन्टी फाइव नाइन्टी फाइव, ठीक है भाई नाइन्टी फाइव हमारे पास क्या है, करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो आप लिख सकते हो कि ninety five is the correct answer, ठीक है। तो इस तरह से आप आंसर लिख सकते हो, ठीक है। अच्छा ठीक है भाई, करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है। काफी सारे बच्चे आंसर कर रहे हैं कि सर नाइन्टी फाइव सही आंसर है। हाँ बिल्कुल नाइन्टी फाइव ही इसका करेक्ट आंसर है। अच्छा ठीक है बच्चों, फिर अब नेक्स्ट क्वेश्चन है तो पूछो, अदरवाइज फिर मैं इस क्लास को यहीं वाइंड अप करूंगा। तो सुबह छह बजे उठ के ज्वाइन करो भाई, जल्दी ज्वाइन करोगे ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन हमारे पास होंगे, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन हमसे सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। अच्छा एक क्वेश्चन पूछा, write one one by thirteen as percentage. तो वन बाई थर्टीन को परसेंटेज की फॉर्म में लिखना है। लो भाई चलो मैं प्रोसीजर बताता हूं, आप लोग सॉल्व करो, बताओ भाई मुझे भी क्या आंसर आएगा। वन बाई थर्टीन, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए ये है कि आपके पास एक नंबर दे रखा है, फ्रैक्शन में नंबर दे रखा है, ठीक है। तो वो नंबर क्या है, देखो ये LIVE चैट में क्वेश्चन है बच्चों, वहां से भी आप लोग देख सकते हो क्वेश्चन जो आपके लिए कि one by thirteen, one by thirteen आपके पास एक नंबर है, थर्टीन है, अच्छा वन बाई थर्टीन, और इसे हमें रिप्रेजेंट किसमें करना है, इसे रिप्रेजेंट करना है हमें परसेंटेज की फॉर्म में। तो भाई बहुत आसान है, लिख सकते हो one by thirteen multiply by hundred कर लो, आपके पास आंसर आ जाएगा। यानी कि जब आप इसे फर्दर सॉल्व करोगे तो हंड्रेड को वन से करोगे तो वन हंड्रेड हो जाएगा, और डिवाइड बाय थर्टीन, ठीक है, तो हंड्रेड को थर्टीन से डिवाइड करो, आपके पास आंसर आ जाएगा। सर आप खुद से क्वेश्चन पूछे, अच्छा ठीक है, मैं भी क्वेश्चन अपनी तरफ से पूछूंगा, इसको डिवाइड करो और बताओ। लो भाई मेरी तरफ से क्वेश्चन, मैं ऐसा करता हूँ किस बेस पे, मैं ऐसा ये जो बोर्ड मास से रिलेटेड ही क्वेश्चन मैं देता हूँ, आप लोग सॉल्व करना भाई। इस पहले ये वन हंड्रेड को थर्टीन से डिवाइड करो और बताओ क्या बता रहे हो, जीरो पॉइंट टू इंटू जो भी है थर्टीन से डिवाइड करो, नहीं जीरो पॉइंट नहीं आएगा भाई, नंबर्स में आ जाएगा कुछ समथिंग, डायरेक्ट जीरो में नहीं जाएगा।
मेरी तरफ से क्वेश्चन ये है बच्चों कि 15 मल्टीप्लाई बाय 125, ठीक है, प्लस 165 डिवाइड बाय 15, ठीक है, डिवाइड बाय 15, आगे कह सकता हूँ माइनस इलेवन, ठीक है। एक छोटा सा कैलकुलेशन है, ये बहुत इजी कैलकुलेशन है, ये आप लोग कर सकते हो। अच्छा ठीक है, लगभग, अच्छा लगभग भी लिखते हैं, डेसिमल के <coughs> टू प्लेस तक कर दो, हो जाएगा इतना। आ, बच्चों अब मैं क्लास, ये लास्ट क्वेश्चन है, अब ओवर करूंगा, मुझे निकलना है, कल सुबह मिलते हैं अब, ठीक है। तो मैंने जैसे बोला था आपको कि भैया वन हंड्रेड को थर्टीन से डिवाइड करो, तो एक बच्चे ने आंसर भी बता दिया कि सर इसका जो आंसर आएगा वो बताया इसने सेवन पॉइंट सेवन। क्या ये आंसर करेक्ट है? बाकी बच्चे बताओ भी कि या ये आंसर करेक्ट है या गलत है। हाँ तो सेवन पॉइंट सिक्स कुछ आ रहा है, तो उसने क्या किया, राउंड ऑफ करके बता दिया कि सर सेवन पॉइंट सेवन, ठीक है, गलत आंसर नहीं है, करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो सेवन पॉइंट सिक्स सेवन वैसे आ रहा है, लेकिन फाइव से ज्यादा जब होता है तो हम इसे राउंड ऑफ कर लेते हैं, ठीक है। एग्जैक्टली जो आंसर अगर आपने कैलकुलेट किया होगा डेसिमल के टू प्लेस तक, तो आपके पास सेवन पॉइंट सिक्स नाइन आया होगा, लेकिन ये फाइव से ज्यादा है तो इसलिए आप इसे राउंड ऑफ करके सेवन पॉइंट सेवन लिख सकते हो, ठीक है। तो करेक्ट आंसर है ये, ठीक है। तो सेवन पॉइंट सेवन हम आंसर बोल सकते हैं, बिल्कुल करेक्ट है। अच्छा ठीक है बच्चों, फिर अब मैं लेफ्ट करता हूं, अब इतना आज के लिए इतना ही रखते हैं। अब क्लास ओवर कर रहा हूं, कल सुबह मिलते हैं सुबह दोबारा से छह बजे, और जो भी आपके क्वेश्चन है, जो भी आप लोग सॉल्व करते हो वो आप लोग पूछ सकते हो, ठीक है। आपके वाला, ठीक है, यानी कि एट वन एट सेवन फाइव इसका आंसर है, ठीक है। अब मैं क्लास वाइंड अप करूंगा बच्चों, ठीक है। अब मुझे निकलना है, इसलिए अब क्लास इतनी देर का ही है, सात बजे से पहले पहले मुझे निकलना होता है, तो मैं अब निकल रहा हूँ यहाँ से, ठीक है। कल सुबह मिलते हैं, कल सुबह फिर से ज्वाइन करना, और सुबह जल्दी ज्वाइन करोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर पाएंगे। लेट ज्वाइन करते हो तो भाई क्वेश्चन के नंबर्स थोड़े से कम हो जाते हैं, ठीक है। तो आई होप आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। हाँ ठीक है, एक बच्चे ने आंसर भी बता दिया है कि सर आपके वाला आंसर हमारे पास एटीन सेवेंटी फाइव आ रहा है। वेरी गुड, बहुत अच्छे, जल्दी से सॉल्व कर लिया। बाकी बताओ भी बाकियों का आंसर क्या आ रहा है? आ, यही आंसर आ रहा है या कुछ और आ रहा है? आंसर बता के जाओ, ऐसे बाय बाय करने से पहले आंसर बताना है, बाय बाय बाद में करना, पहले आंसर बताओ। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। सुबह छह बजे डेली ज्वाइन कर सकते हो बच्चों। तो अभी के लिए बाय।